Hi guys, welcome back to slatechpoint channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं xiaomi 11i hypercharger के बारे में। ये फ़ोन के बारे में कुछ अलग मैं बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि प्राइस मैं पहले बता चुका हूं, स्पेसिफिकेशन मैं पहले बता चुका हूं और लॉन्चिंग डेट भी पहले बता चुका हूं। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो डेफिनेटली आपको भी मैं बता दूंगा कि इसका स्पेसिफिकेशन क्या है, प्राइस क्या है और ये फ़ोन इंडिया में कब लॉन्च हो रहा है। और दोस्तों मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि कुछ यूट्यूबर मैं देख रहा हूं कि आपको गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं इसके बारे में कि ये फ़ोन 25 मिनट में चार्ज हो रहा है, 35 मिनट में चार्ज हो रहा है, 45 मिनट में चार्ज हो रहा है, 40 मिनट में। ऐसा नहीं है। ये लोग जो लेकर के आ रहे हैं ये चाइना वाला वेरिएंट लेके आ रहे हैं, इसलिए वो इतना टाइम ले रहा है। और ये फ़ोन अगर आप बाय भी कर लेते हैं तो भी मैं आपको एक setting बताऊंगा, वो setting जाकर के on करेंगे तो आपका फ़ोन 15 मिनट में चार्ज हो पाएगा, अदरवाइज normal mode में ही चार्ज होगा। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए slatechpoint channel. तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूं कि Xiaomi कंपनी ने सबसे पहले चार्जिंग के मामले में बहुत ही ज़्यादा बिल्कुल रायता फैला रखा है। इससे पहले जो लाकर आई थी एयर चार्जिंग, उससे पहले जो लाई थी टर्बो चार्जिंग। एयर चार्जिंग में क्या था कि डिवाइस के बीच में कोई नहीं आएगा तो फोन कहीं भी रूम में रखा रहेगा, फोन आपका एयर चार्जिंग होता रहेगा, मतलब कि उसमें कोई प्लग लगाने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही फोन चार्ज होता रहेगा। लेकिन इसमें ऐसा नहीं दोस्तों, इसमें आपको 120 वोल्ट का चार्जर मिलेगा जो कि बैटरी को 15 मिनट में 100% चार्ज कर देगा, 5 मिनट में 45% चार्ज कर देगा, 10 मिनट में 75% कर देगा और 15 मिनट में 100% चार्ज कर देगा। हालांकि इसमें भी कुछ चैलेंजेस हैं, ऐसा नहीं है कि आपका 15 मिनट में 100% चार्ज कर देगा, क्योंकि इसमें भी कुछ कंडीशन ये है कि फ़ोन आपका जो है कि स्विच ऑफ, हालांकि स्विच ऑफ नहीं रहेगा तो भी चलेगा, प्लेन मोड में फ़ोन का होना जरूरी है तो आपका थोड़ा सा जल्दी चार्ज होगा। और फ़ोन को अगर आप एयर कंडीशन में रखे हैं तो भी आपका फ़ोन जल्दी चार्ज होगा। अगर आप गर्मी में कहीं मतलब अधिक टेम्परेचर में फ़ोन को रखे हैं तो वहाँ थोड़ा सा चार्ज करने में आपको प्रॉब्लम होगी और थोड़ा सा समय लेगा, तो इसलिए आपको इसमें हड़बड़ाने की जरूरत नहीं। दूसरी चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसमें आपको बैटरी वाले सेक्शन में जाकर के आपको टर्बो ऑप्शन को on करना पड़ेगा, तब जाकर के आपकी डिवाइस 15 मिनट में पूरा चार्ज हो पाएगी। अदरवाइज ये अगर आप setting on नहीं करेंगे तो ये normal mode में ही चार्ज होती रहेगी दोस्तों। तो दोस्तों और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये फ़ोन जो है बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च हो रहा है, 6 जनवरी को लॉन्च हो रहा है, 12 बजे लॉन्च होगा दिन में। आप ये फ्लिपकार्ट से भी बाई कर सकते हैं। और दूसरा मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये फ़ोन का वहीं आपको 3 कैमरा देखने को मिलेगा बैक में।
108 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। फ्रंट में आपको जो मिलेगा वो 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा। बैक के जो कैमरे होंगे आप 4K video उससे रिकॉर्डिंग कर सकते हैं आसानी से। वहीं पे दोस्तों इसकी जो डिस्प्ले बहुत ही कमाल की डिस्प्ले है, 6.6 इंच की डिस्प्ले है, अमोल एलईडी डिस्प्ले है और डिस, और डिस्प्ले की जो रिफ्रेश रेट होगी वे 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट होगी। और डिस्प्ले की प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 लगाया गया है। हालांकि बैक साइड में भी देखेंगे तो आपको एक अलग सा लुक देने के लिए ग्लास ही लगाया गया है बॉडी पे, ताकि आप कहीं भी फ़ोन को घुमाते हैं अगर सन में मतलब ले जाकर लाइट में, तो उसका डिस्प्ले का थोड़ा सा कलर वगैरह चेंज होता रहेगा, ऐसा करके बनाई है कंपनी ने। वहीं पे बात कर लें दोस्तों इसके प्रोसेसर के बारे में, तो प्रोसेसर का बहुत ही पावरफुल होने वाला है। MediaTekDemnisity 920 का प्रोसेसर होगा, छह जीबी रैम के साथ, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ रहेगा। और वहीं पे बैटरी जो इसकी पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिलेगी। और इसमें आपको JBL का स्पीकर भी, दो स्पीकर मिलेंगे, बहुत ही पावरफुल स्पीकर है दोस्तों। ये फ़ोन 2G, 3G, 4G पे काम करेगा। 5G, हालांकि इसको 5G बोल सकते हैं, लेकिन तो इंडिया के बेस पे 5G फ़ोन नहीं बनाया गया है, इस बात का आप बेहद ध्यान रखना। तो दोस्तों ये फ़ोन लेने के लिए आपको जो प्राइस पे करनी पड़ेगी इंडिया में, यानी 6 तारीख को जो पे करना पड़ेगा वो पे करना पड़ेगा ये फ़ोन लेने के लिए पच्चीस हजार रुपये तक आपको पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। और 5 जनवरी को आप वीवो वी ट्वेंटी थ्री परचेज कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा।
चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।